हेलो फ्रेंट्स वेल्टम तु आ चानल आप में से बहुत सारी लोग मुझसे पूछ रहे थे कि कौन सा एर फ्रायर बेटर है फिलिप्स या पिजन तो आज मैं सेम चीज दोनों एर फ्रायर में बनाऊंगी जिससे कि हम कंपेर कर सकें कि दोनों में से कौन सा एर फ्रायर आज में दिकेंगे की रिजल्ट कैसा एगा मैं अ हम एंपनेखे फिजन एर फ्रायर बेटर में दों। अलए बेटर हॉआ है अब हम दोनों को स्टार्ट प्रायर पर इस सेंतां थाइंड लिए इसराकति में रुटर बेटर कर सकें कर शार्बिए इस और सेंग करें किई हां सबसे पहले मैं फिलिपस एर फ्रायर को 180 डिग्रीज पे एट मिनिट्स के लिए सेट कर देती हूं and let's start it and similarly मैं यहाँ पे पिजिन एर फ्रायर को पी 180 डिग्रीज पे एट मिनिट्स के लिए सेट कर देती हूं तो एट मिनिट्स हो चुके हैं अब हम दोनों एर फ्रायर को ओपन करते हैं और देख रहे हैं कि टिक्की कैसे फ्राय हुई है तो firstly मैं यहाँ पे उपन कर रही हूं पिजिन का एर फ्रायर और यह टिक्की में आपके सामने आपको निकाल के दिखाती हूं यह देखिए मुझे ऐसा लग रहा है कि टिक्की उपर से तो क्रिस्प हो गई है लेकिन नीचे से अभी भी सौगी है दूसरी टिक्की भी देख लेते हैं सिमिलरली यह भी आप देख सकते हैं उपर से जो था यह क्रिस्पी हो गई है बट अगेन नीचे से थोड़ी सौगी है तो फिलिप्स की टिक्की भी देख लेते हैं कि वह कैसी हुई है कि यह तिक्की यह देखिए दोनों तरफ से बहुत अच्छी ब्राउन हुई है और काफी क्रिस्पी है आपको ये sound से ही पता लग गया होगा कि दोनों साइड से क्रिस्पी है ये टिक्की मैं इसको यहाँ पर रख रही हूँ और similarly ये वाले टिक्की देखिए ये इसका टॉप था उपर से भी क्रिस्पी है और नीचे से भी क्रिस्पी है तो फ्रेंस यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने दोनों टिक्की साथ साथ में रखी है आपको कलर से देखने में फ़रा पता लग जाएगा कि कौन से टिक्की जादा क्रिस्पी है कौन सी बहुत अच्छे से प्रिस्पी है फ्राइ हुई है पिजन की टिक्की थोड़ी सौगी है और यहां पर देखिये, फिलिप्स air fryer की टिक्की बिल-pul crispy है, आपको texture से, color से, crispiness से, सब से आप idea लगा ही सकते हैं, कि विच टिक्की इस बेस्ट, राइट, और यहां मेली चॉई सकते हैं, पिलिप्स air fryer, विलिप्स एर अपके से, झाल यहां पर यहां मेली, तो मुझकी बिलिप्स और यहां जड़ेच, यहां मैली, तो यहां पर दिक्ष्यूर। यहां पर टोईोली ठीड़ की झेपने, छेले ते लिच, टो तो प्ते लोगेंट्य